हेलो फ्रेंज आपका स्वागत है आपका प्यार सा चैनल नोकडी एलर्ड पर आज के वीडियो में हम लोग डिसकेस करेंगे यह सारे कोश्चन आपके हर एक एक्जाम के लिए इंपोर्टन है जैसे कि रेलवे एससी डिफैंस और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि हम आगे भी आपको इसने के वीडियो प्रोवाइट करत ताकि आपको सभी कोस्ञें के बारे में पता चले तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं इन वीच स्टेट आउध्या इज लोकेटेद आउध्या कहां पर लोकेटेद है एंसर इज सी उत्तर प्रदेश फू इस दा आर्टेटेक ओप आओध्या राम मंदिल आउध्या र मंदिल आयोधिया राम मंदिल का फाउंडेशन इस्टोन कब रेज हुआ एंसर इस सी फिफ्ट अगस्ट टुथाजन ट्वेंटी विच कम्पनी विल बूल आयोधिया राम मंदिल वह कौन सी कम्पनी बनाएगी एंसर इस ए एल एंटी लेजन एंट तुर्बो छोई वेन्वाज दैशन नेम औफ ए ओयोधियाCा अएंटार्या नेयम क्या है एंसर इस फिफेजाबादा ब लेखिवाट उप्या का तुर्ण गहाति सी एंसर इचरी वाटर्वाचर शोष्टी वाथ अांधिया यूधल की हींट कि Walking I intellig website टेमटीट short मतलब कि जब बाबरी मस्जीद डिमोलाइस्ट हुआ था तब प्राइम मिनिस्टर कौन थे एंसर इज दी पीवी नरेशिमा राउ आयोधिया इस सिटुएटेड ओन डी बैंक ओफ विच रिवर आयोधिया कौन से बैंक के उपर लोकेटेड है एंसर इस सी शुर्यू हौँ मेंगे फ्लोर्स रिवर इन एयोधिया मंदिल में कितने फ्लोर्स होंगे एंसर इस दी थ्री हौ द्यू मेंगे बैंक बांदेब और तो इंसर ग उन्दी ए बाबर इंडिया में कब आया था? Answer is C. 1526. Who built the बाबरी मजीद? बाबरी मजीद कोन बनाया था? Answer is B. मिर बाकी. What amount will be spent for आयोध्या राम मंदिल? आयोध्या राम मंदिल बनाने में कितने खर्चा होगे? Answer is A. 300 करोर. How many judges who declared the hearing of आयोध्या राम मंदिल? कितने judges थे जो आयोध्या राम मंदिल की hearing को दिशाइड केर थे? Answer is C. 5 judges. Who is the present chief minister of उत्तर प्रदेश? उत्तर प्रदेश की present मुख्या मंतर कोन है? Answer is D. योगी आधित्यानाथ. Who led the foundation stone of आयोध्या राम मंदिल? आयोध्या राम मंदिल की foundation stone कोन लेट किया? Answer is B. PM. Narendra Modi. When was the बाब्री मस्जीद बुल? बाब्री मस्जीद कब बना था? Answer is C. 1526. How many pillars will be there in आयोध्या राम मंदिल? आयोध्या राम मंदिल में टोटल कितने pillars होंगे? Answer is 360. How many acres of land was disputed in आयोध्या राम मंदिल? कितने acres land dispute में था आयोध्या राम मंदिल के जो? Answer is B. 2.77 acres. How many days the continue hearing of आयोध्या dispute case last? मतलब कि जब आयोध्या के lane dispute के case चल रहे थे? कितने दिन तर कॉंट्यूवास case चल ले थे? Answer is C. 40 days. तो आज की वीडियो में बस इतने ही. अगर आप इस चैनल पर नहीं हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकोन को प्रेस करें, ताकि हम आगे भी आपको इस तर के वीडियो प्रवाइड करते रहें, और वीडियो को जारा सेर करें. Thank you.